दोस्तो कॉरोना वाइरस का खौफ पूरी दुनिया में कितना ज़ादा है। लोग कितना डर रहे हैं। कुछ लोग तो इस बात को मानकर अपने घरों में ही रह रहे हैं। दोस्तो बिजनस तो हमने सारी जिंदगी किया और आगे भी बिजनस करेंगे। जान है तो जहान है। हमें अपने प्राइमनिस्टर मोदी जी की बात को मानना चाहिए। उन्होंने लॉक्डाउन किया है तो हमारी भलाई के लिए किया है। क्योंकि ये एक बहुत ही खत्रना प्यमारी है। जो एक दूसरे के संपर्त में आकर फैलती है। ये जो चेन है, ये चेन को तोड़ने के लिए ही लॉक्डाउन भना है। कुछ लोग तो बहुत अच्छे से मान रहे हैं। पर कुछ तपके के लोग ऐसे हैं जो बिलकुल इस बात को मानते ही नहीं है। वो कहते कॉरोना हमारा क्या कर लेगा। दोस्तो एक इंसान की गलती से कितने लोगों को इसका नुक्सान भुगतना पड़ेगा। अभी हम TV में देख रहे थे आनन नगर, आनन विहार बसड़े में बहुत सारे लोग एक साथ अपने घर की दरब जा रहे हैं। दोस्तो एक साथ ऐसे एक जगा में इकठा होना, क्या फाइदा ऐसे कर फ्यूगा। क्यों नहीं मानने मोदी जी की बात, ये लोग पूरी दुनिया, पूरी इंडिया को खाप करने के तुले हुए हैं। दोस्तो, आप सबसे request है, प्लीज, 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 आप अपने घर पर ही रहें। घर पे बहुत सारे काम है करने को, जैसे मैं कर रहे हूं आजकाल। अपनी पुरानी फोटोग्रैफ्स देख रहे हूं, स्कूल की फोटो देखी, कॉलेज की फोटो देखी। पुरानी पुरानी मेमोरीज को देखा, पेंटिंग कर रहे हूं, योगा कर रही हूं, म्यूजिक सुन रहे हूं. जो फिलमे मैंने देखी नहीं थी, वो सारी फिलमे एमेज़न में देख रही हूं. आप ये सब कुछ कर सकते हैं. कुद्रत ने यह हमें यह सिखाया है कोरोना वाइरस का एक फाइदा तो मैं यह बोलूगी कि हम सब इंसानियत समझे हैं हम सब अपनी फैमिली को टाइम दे रहे हैं यह शायद भगवान ही चाह रहे हैं कि भागते रहो भागते रहो लेकिन जब फैमिली वले वक्त मांगे तो क्योंकि वह भी तो काम करती है लेकिन अब उनका काम बढ़ गया है हर दो घंटे के बाद कुछ न कुछ खाने को चाहिए भूख लगती है काली बैटे थोड़ा आप भी हाथ बैटाई और हर बार अपना हाथ जरूर दूरिए कम से कम 20 सेकंड के लिए क्यों 20 सेकंड के मिनिममां दुनाहै ताकि वाइर्श च्ओं है तो अपने हात निख़ जाए तो आप सब से और मेरी तरफ और मोदी जी कि अपर है ए। सब की तरफ से आप से प्लीज प्लीज पीकशह आपने घर पर रहें झाल एक हूं आ